Hello students, कैसे आप सभी? आज हम लेखर रहा हैं आपके लिए प्रकास अंसलेसन का पार्ट 2 जैसे कि मैंने आपको पहली ही बताया है कि प्रकास अंसलेसन को जो है हम 7-8 सेरीज में सुरू करेंगे और हमने प्रकास अंसलेसन का पहला पार जो है history का हमने अध्यान कर चुका है और आप लोगों ने अभी तक उसका वीडियो नहीं देखा है तो description पे जाकर आप link दिया गया है उसका अध्यान कर सकते हैं तो आज का हमारा जो topic है प्रकास translation का part 2 है students ध्यान देंगे और हमारा topic है ये प्रकास translation का प्रयोग तो प्रकास translation में जितने भी प्रयोग हुए है उनसे related हम 10 महतुपून topic का क्या करेंगे हम अध्यान करेंगे तो चलिए देख सुरू करते हैं हम आज का या वीडियो चलिए देखते हमारा पहला question क्या कह रहा है कि प्रकास translation में oxygen के निसकासन के प्रदर्शन हे तू प्रयोग सा में कौन सा पौधा प्रयोग में लाया जाता है तो स्टूडेंट आपको बताना है कि प्रकास translation के जो क्रिया होती है उसको समझाने के लिए oxygen gas निकलती है तो इसमें कौन सा पौधा यूज किया जाता है आपके absence है सूरे मुखी हाइड्रीला क्रोटोन या क्रोटान भी कहा जाता है बालसम यह इन में से कोई नहीं तो इस्टूडेंट सिवाला जो टॉपिक है आप जो हैं दसवी की क्लास में पढ़ते हुए आ रहे हैं तो इसका आंसर आपको जरूर पता होगा इसका सही आंसर है क्या है है हाइड्रीला आप लोगों को यह वाला विधी याद आ होगा जिसको हम दोंग बोलते हैं क्या उल्टे कीप विधी जिसमें उल्टे कीप विधी के द्वारा इस तरह से उसका अध्यन किया जाता है और इस तरह से इसमें परकनली को रख दिया जाता है और नीचे में क्या कर दिया जाता है यहां पर हाड्रीला के प्लांट को रख चलिए बढ़ते हम अगले कोशन के और हमारा अगला कोशन कह रहा है एक नट हमारा अगला कोशन कह रहा है कि प्रकास अंसलेशन के अध्यान में लोग प्री आइसोटोप्स का प्रियोग किया जाता है जब प्रकास अंसलेशन का क्रिया किया जाता है तो जो प्लांड जब होत लोग प्री यह हैं जैसे आपके options है C14 and C14 and O18 मतलब कि carbon के 14 isotope और oxygen के 18 isotope को दिये जाते हैं option यह है option B है C11, C32, C16, C15, P32, C15 यह इन में से कोई नहीं तो student यह थोड़ा सा logical question है लेकिन आप इसको गौड़ से देखेंगे तो इसका answer आपको जरूर पता होगा इसका सही answer है student option number 1, option number 1, C14 and O18 का उप्योग किया जाता है होता क्या है कि जो C14 होता है isotope का उप्योग क्या होता है carbon का mark जानने के लिए होता है कि कि किसी भी plant में जो होता है उसमें carbon का जो वे होता है वो किस वे में grow करेगा किस वे में movement करेगा उसका हमको अध्यन करना है तो क्या होता है C14 का use किया जाता है फिर है आपका oxygen 18 oxygen 18 का जो उप्योग जो होता है यह मतलब इसका उप्योग यह प्रमानित करने के लिए या फिर यह सिद्ध करने के लिए होता है कि जो प्रकास संसलेशन में प्रकास संसलेशन में जो oxygen gas release होती है उसका स्रोत carbon dioxide जल है नाकी carbon dioxide यह ग्याद करने के लिए oxygen 18 का यूज किया जाता है तो इस टूड़ने हाँ पर देखेंगा अब दो टॉपिक्स बन गए कोसन यह भी आ सकता है कि C14 isotope का किस के लिए किया जाता है तो इसका याद रखेंगे कि जो अगले टापिक की ओर प्लेशन के ऑर हमारा अगला कुछन क्या कहा रहा है हमारा अगला इमर्शंद प्रभाव किस्तों की उपस्थी सिद्ध करता है तो किया सब्सक्राथ था हिस्ट्री से रिलेटेड था तो उसमें जो हमारा जो चौथा जो कोशन क्या कहा रहा था जो में आया था 2016 में कि अक्सिजन जो होता हो किस से प्राप्त होता है उसको कौन साइंटिस ने बताया था ठीक है आज उसी का क्या है एक्सपेरिमेंट वाला टॉपिक पढ़ रहे हैं अब बात कर रहे हैं हमने जो पुराने वीडियो हमने यह भी बात किया था कि कौन से ऐसे दो निम्न में से किसकी उपसिती सिद्ध करता है तो मतलब आपको यह तो पता चल गए यहां पर क्या होंगे पिग्मेंट सिस्टम वान होंगे और क्या होंगे यहां पर पिग्मेंट सिस्टम टू होंगे यह तो आपको क्लियर होगे होगा चले देखते हैं आपसंस क्या कह रह है दो इस पर्ष्ट प्रकास रसाइनिक क्रियां अत्वा प्रक्रियां के लिए दूसरा प्रकास अंसलेशन में प्रकास तथा अंधकार क्रिया के लिए फोटो फास्फुराइलेजेशन में प्रकासी स्वसन में या इन में से कोई नहीं तो जैसे कि श्टूडट मैंने आपको बताया कि पिगमेंट सिस्टम 1 और 2 होते हैं तो फोड़ा सापको हिंट ध्यान देना है पिछला जो वीडियो में मैंने आपको इसको क्लियर किया था तो इसका सही अंसर क्या होगा अपना क्समा क्या होता है क्योंकि पिगमेंट सिस्टम 1 या फिर बोल सकते हो यहां पर क्या होगा आख यह होता है वह प्रकास राशानिक क्रिया होती है ठीक है चली बढ़ते हैं अगले कोसी कंकि होड आगले कोशन कह रहा है scientist का नाम है Warburg ने अपने प्रभाव का अध्यन किया था scientist है उन्होंने अपना experiment किया रहा होगा scientist कोन है Warburg आपको बताने कि किस में किया था आपके options है clay, medomonas, chlorella, wall wax पर उप्रोग्त सभी या इन में से कोई नहीं तो भई वार बर्ग ने अपना जो एक्सपेरिमेंट किया था वह था आपका क्या क्लोरेला क्या था क्लोरेला वारबर्ग ने क्या किया था सन की बात है 1990 में क्या किया था प्रकास के उप्योग में जो ग्रीन एल्गी है जो क्लोरेला जो होता है वह क्या होता है Green Algae, Green Algae का मतलब क्या होता है हरा सवाल हरा सवाल क्यों कहते है इसमें Chlorophyll क्या होता है Present होता है इसलिए इसको Chloryl Chlorophyll Present होगा तो इसने Related अगर आपको Answer मिलेगा तो वही उसका क्या होगा आपका Answer सही होगा चलिए बढ़ते हम अगले कोशन की ओर हमारा पांच वा कुशन क्या कहा है कि किसके प्रियुग द्वारा प्रकास संसलेällen में कारभण पत देखा गया कोँसी प्रकास संसलें संमें तो आपके आपसंस है centrifugation, radio isotopes, fractionation, prometography या उप्रोक्त सभी तो इसका सही answer है student इसका सही answer है radio isotopes आपको याद भी होगा इसके पहले मैंने एक question किया था जब हमने इसका history पढ़ रहे थे नाम था उसके वग्यानिक का Ruben and Kamen तो देखे, instant पहले हमने क्या पढ़ा है पूर्ण स्चैंटिस्ट के नाम पढ़ें, आज हम उस्भी क्या पढ़व हा है, एक्स्पेरिमेंट पढ़े है तो इस तरह से क्या होते जाएगा, सभी का क्या होते जाएगा? लिंक जूरते जाएगा, C14, अभी थोड़े दिर मैंने आपको पहले भी बताया था, C14 रेडियो अक्टिव आईसो टाइप का उप्योग जो है किस में किया था और क्लोरेला में किया था, ठीक है, बढ़ते हम अगले कुशन क्यों, छटवा नमर का कुशन कह रहा है, फोटो सिंथेसिस संबंधी सोध क पारे के लिए अधिकांस प्रयुक्त पदार्थ है, जब फोटो सिंथेसिस की जो प्रक्रिया होती है, तो उसमें कौन सा पदार्थ का यूज किया जाता है, आपके आप्संस है, कलेमाइडो मोनास, पाला की पत्तियां, क्लोरेला, हाइड्रिला, और इनमें से कोई नहीं, तो इस्टुडेंट, अभी तक आप लोगों ने पढ़ा है, आपको तो नौलेज हो गया होगा, थोड़ा सा हिंट भी मिल गया होगा कि इसका आंसर क्या हो सकता है, इसका सही आंसर होगा क्या इस्टुडेंट, क्लोरेला, चलिए, बात करते हम साथवे नंबर की कुस्टन क जो मोल का प्रियूग प्रदर्सित करता है, मतलब प्रदर्सित करते हैं, मतलब मोल का जो सब्द का प्रियूग वह था, इसने किस ने किया था, एफ, एफ, ब्लेक मेन ने, रॉबर्ट इमर्शन वा अर्नॉड ने, कैल्विन ने, कैल्विन, मैल्विन, कैल्विन ने, रॉबर्ट, हिल ने, और आपके अपसन है इसमें क्या, इन में से कोई नहीं, तो इसके जो सही आंसर है, इसका जो सही आंसर है, वो हो गए, इस्टुडेंट क्या, मैल्विन, एन कैल्विन नामक जो साइन्टिस्ट है, इन्होंने ही क्या किया था, मोल सब्द का यूज किया था, ठीक है, चले, बढ़ते हैं, अगले कुश्चन क्योंट, मारा अगला नामक रहा है, कि कैल्विन, तथा सांथिओं द्वारा कारे के लिए प्रयूक्त अलगी है, मतलब अलगी, कैल्विन, सांथिओं ने प्रयूक किया था, तो अलगी कौन सब्सें है, आप सबके क्लोरिला, वालवाक्स, कलेमाइडो मुनास, उप्रोग सभी इन में से कोई नह लेकिन question पूछने के तरीके सब क्या थे अलग्तर तो इसका सही अंसर क्या होगा Chlorella क्योंकि पहले बताया था मैंने कि Kelvin नमक जो Scientist थे Chlorella के sori Chlorella के 14 Carbon के 14 isotope क्या थे कि Carbon के 14 isotope मतलब समस्थानिक का उपयोग करके प्रकास अंसलेशन में क्या किया था कार्बन का मार्ग का पता किया था ठीक है ना इसका सही अंसर क्या होगा क्लोरेल चलिए बढ़ते हमारे नौवे कोशन क्यों हमारा नौवा कोशन क्या कह रहा है कि हरे पौधों पर कारे करने के लिए नोबेल प्रुसकार प्राप्थ हुआ है मतलब ऐसे कौन साइंटिस्ट है जिन्हें हरे पौधों पर कारे करने के लिए नोबेल प्रुसकार प्राप्थ हुए हैं आपके आपसंस इसका आंसर पता होना चीए और इसका सही आंसर स्टूडेंट केलवीन और बोर लागने केलवीन और बोर लामक जो साइंटिस्ट थे उन्हों नहीं क्या किया था अध्यन किया था किस पर हरे पौध्यों पर जिसलिए उसके करण को क्या प्राप्थ हुआ था नोबिल होता है चलिए देखते इसके आपसंस क्या है आपके गन्ने में कपास में मतर में आम में यह इन में से कोई नहीं तो इसका सही आंसर इसका जो सही आंसर है इसका सही आंसर है इसका सही आंसर है इस्टूडेंट क्या होगा इसका सही आंसर है गन्ने में क्या होता है गन्ने मे ठीक है नगा कि दोता है क्रेंजय को अपहले वहाँ सम्झेस के हुपा जाता है इंपऌर्टेन का susten का? यह कहाँ पर पाजाता है यह बी धान का जिए देनके तो यह जो होता है यह लीप में पाया जाता है क्या होता है लीफ में पाया जाता है ऐसे मतलब C4 plant के जो plant होते हैं उनकी जो leaf होते हैं उसका Vescular bundle जो क्या होता है उसका Vescular bundle अब Vescular bundle मतलब कहने का मतलब इस्टूडेंट वह जायलम फ्लोयम इन भागों से क्या होगा मिलकर बना होगा ठीक है ना किसकी बात किया मैंने Vescular bundle की तो Vescular bundle कितने भाग होंगे जायलम और फ्लोयम होंगे ठीक है अब देखते हैं स्वारी इसको एक बख्षीर से एक एक्स्प्लेंट कर देता हूं मैं मैं क्या बता रहा था कि जो बीच में होगा कोई भी पत्तिया है पत्तियों में क्या structure होता है क्या Vescular bundle क्या होता है बता है मैंने इसके दो भाग होते हैं कौन-कौन से जायलम और फ्लोयम ठीक है ना जायलम और क्या होते हैं फ्लोयम होते हैं अब जायलम और फ्लोयम मतलब क जो वेस्कुलर जो बंडल होते हैं वह एक बंडल सीथ के द्वारा क्या होते हैं ये बंडल सीथ है बंडल सीथ के द्वारा क्या होते हैं घिरे हुएते हैं तो लीप में इस तरह की जो सरचना बनती है उन्हें ही क्या कहा जाता है क्रेंज इनाटॉमी कहा जाता है तो इस्टूडेंट जब हम आगे जब सी फूर प्लांट का अध्धन करेंगी तो मैं आपको इसके बारे में व्रिष्टित रूप से बताऊंगा लेकिन आपको यह जरूर ध्यान रखना है इक ग्रेज ने टॉमी औस् congratulate और क्रेंज को कहेंगे वेस्कुलर बंडल को पूर्श को सब़स्थ के और हिरण ये से किसमें पर हैं गन्य में किसा सथ क्या होता है या मक्का में किसमें पाजाएगा मक्का में बाजरा में साइप्रस एमरेंथन्स आदिप के पौधों में भी क्या होता है या पाया जाता है तो यह थे इस वीडियो के दस महत्पूल कोस्टन मैंने आज एक न्यू सेशन शुरू किया है आपने हमारे पुराने वीडियो का अगर अध्यन किया होगा अच्छे से तो आपको जो मैं अब आगे पूछने वाला हूं कोस्टन उसका आंसर आपको बिल्कुल पता होगा तो देखते हैं आज का सवाल य आपको तयारी होते रहेगे इससे आपको पता चलेगा कि हमारी तयारी कितनी हो रही है तो जरूर जो है आप कमेंड बॉक्स में इसका आंसर जरूर देंगे सभी स्टूडेंट्स मेरी गुजारी से रहेगी कि सभी जो है इसका आंसर जरूर देवे तो कोस्टन क्या कह रहा था कि इसके बारे में मैंने nutrition जो डाला था उस वाले टॉपिक से related है बड़ी आत के कितने भाग है तीन भाग होते हैं तो आपको इन में से बताने कि इन में से कौन सा ऐसा भाग है जो नहीं है आपके ऑप्शन है सीकम, कोलन, रैक्टम, इलियम और इन में से कोई नहीं तो इस्टुडेंट आप जो जरूर जो है इसके आंसर जो है ताकि सभी इस्टुडेंट की क्या हो सके तैयारी हो सके थाइंक्यू